वेलो कायज आपका मेरे चनल स्वाधत आज मिलोग बनाने जा रहे है मटर पनिर की यहां पर मैंने चाफ टमाटल लिए है तीन मीडियम साहच के मैंने प्यास लिया है पांच हरीमिर्च ली और लहसुन अद रिक लिया है मैंने अब इसको अपर हल्का सा इसको फ्राइ कर लों कि यहां कि में प्याज को बहुत ही रफली कट किया है अब मैं इसमें इसको कच्चा पने बिकल इसमें करें प्याज और इसको मिर्च करना कहलें शब्चा पर दों आपके तेमाटो कि दिया बहुत उप करें कि अब अब मैं इस खुंड़नेन के लीए और वूve मिषमें इसके साथ कमा नृक्ञा पृषिक कर दो उप निदी तरह में न हुअ की हिलेगा ओर बृति है bu ऐसे बहुता ह freakin निदी एक लेह तो निदी रिएक difference जब तक मैं प्याज और टमाटर की प्यूरी का मसाला हो ठंधा हो रहा है तब तक मैंने यहां पर 500 ग्राम पनील थे कुप्स में मैंने कट कर लिया है अब मैं इसको फ्राइ कर लगी यहां पर मैं 2 टेबल बड़े टेबल स्पूल सरसो का तेल यूज कर रही हूं तर दूंग गर्म होने दूंगी दाइज यहां पर तेल गर्म हो गया अब इस पनीद कि यहां पर प्राइज करोंगी निस अब ऑजें कि आपनीद होने तक आप प्राइज तरह सेह निए召 तूच जाएंगे लिए यूप जो पनीर हलके गोल्डन ब्राउन होगे अब मैं गैस को बंद कर दूंगी और इस पनीर को में यहाँ पे थंडे पानी में डाल के थोड़ी देर के लिए रख दूंगी इसे जो हमारे पनीर बहुत मुलाएं और अलग अलग बनेंगे कपीज़ों मैं ग्राइब पानी में डाल दियाया बधी की लिए थमाट प्याया था यह भी ठंडा हो गया अब में इसकोर में पिष लोगी को Hem है अब मैं देखिए मुशि़ों पहुँश यहां पर तेल युश्किया था पनीर को फ्राइब करने के उसी तेल में इन खड़े मसालों को भूनोंगी तो यहां पर दो तेज पत्ते लिये हैं काली मिर्च ली हुई है और मैंने दो इलाइची ली हुई है लॉंग लिया है और एक मैंने यहां पर छोटा सा पीज दाल ची जूँगी वस भीचिशा खड़े मसाले वह अच्छे से पगा है मैंने यहां पर प्योरी बनाए थी अम इसको इसमें तेल में डाल प्राइब करने हैं ह है को तो मैं तो फिला के एक जुबे मिर्ट तक में पकाओंगी इसमें यहां पर मैं काश्मीरी लाल मिर्सी ले रही अच्छी जिसको मिक्स कर लोगी इस तरह से जो मसाले हम भीगा के थोड़ी देर के लिए इसे रख देटें इसे जो मारी सब्सक्राइब आप जरूर ऐसे बार ट्राय करिएगा आप प्यूरी थी अब इसमें जो मसालों को मैंने बनाया है इसमें आट कर दोंगी एक सो दो मिनट तक इसको अच्छी से मैं पकाऊंगी थोड़ा से इसमें पानी डाल दूगी इसमें जो बचा हुआ मसाला है वो इसमें आ जाएं विलकुल धाबे स्टाइल एक पनीर कंपसम जैसे नावर को से थने घेंटार। को सरझा खाल। कर लिएंट से को टेस्ट चोड़ने लगा какой-भी जूर तीन नमारे जसे मेढ़ को फ़र सबस्ट करेंब मनारे ट्रड़ में खाल लिए पर पानी तो suffer R takeout जब भी पनीर के थोड़ी देर के पानी में ज़रूर रखिए इसे पनीर जो बहुत अलग और बहुत ही सौफ्ट बनेंगे और हमारा मसाला वह भी देखे अच्छे से पंग गया है कि मसालों ने अच्छे से तेशी फोल गया है अमें जो पनीर है इसको इसमें एड कर दूंग और यहां पर मैंने एक काटोरी के लगवर हरी मटर लिया यह फ्रोजन मटर है इसको भी मैं इसमें एड कर दूंगी तो मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी इसमें एक से दो मिनट हो गया है यहां पर मैंने ग्लास पानी लिया है मैं इसको इसमें एड करूंगी जरूए नी कि मैं पूरा ही एक करूंगी तिकि मुझे लग रहा है यह कापी है क्योंकि थोड़ी देर पकने के बाद अच्छी खासे प्यूरी बन जाएग इसमें आप मैं अच्छे से पानी डालने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए धग दूंगी जिसको हमारी मसाले है अच्छे से पक जाएग पनीर में भी आ जाएग उसकी जी ग्रेवी है तीन से चार मिन हो गया है अब मैं इसको प्लेट को हटा के देखूंगी देखे गाइस किती कि अजिस अच्छे में ख्ली देखे गया घर्वेस थाला मारी फनीर बनी एं गयिए अ मैं श्री आच्छे देख्लेट को बन कर दूंगी और यहां पे मैं थोड़ी सी आपे में कसूरी मेथी ली हुई है उसको में एट कर दूँगी इससको इसको टेस्ट बहुत ही अच्छ आप अपर दन्या भी आट कर दे रहे हूं इस अपको अच्छे से मिक्स कर दोंगी आप ग्रेवी घिस अजित्ता भी आप ग्रेवी खाना पसंद करते हो उत्ता पानी आट कर लिए गा लग रही ना गाइस रिल्कुल टेस्टी हमारी मतर पनीर अमे इसको सर्फ कर दोंगी आप इसे चाओर रो टी के साथ पाज पूरी के साथ जरूर ट्रय करें अधिक कॉमेंैं ने जरूर बताईए कि कैसी बनी आ हाज्या मेरे चैनल को लाइक पर दृति को लाइक करें बेरón व्रेटिय वीर्ट्र वीडियो को लाइक करें शेर करें प्लीज इप सपोर्टिंग म guys, bye-bye!